हेलो फ्रेंड्स एससी ओनलाइन मेंटर में आप सभी का स्वागत है आज हम लोग दिखेंगे ट्रिक्नोमेट्री का पार्ट सिक्स इस पार्ट में मैं आपको कुछ specials, questions जो के typical questions हैं उनको बताऊंगा ठीक है उनको कैसे solve करना है क्या approach रहनी चाहिए traditional भी बताऊंगा और उसका smart approach भी बताऊंगा ठीक है उससे पहले मैं आप लोगों को बता दूँ जो इस lecture को पहली बार देख रहे हैं और प्लीज पहले जाकर ट्रिक्नोमेट्री के part 1 to part 5 पहले अच्छे से देख लें उसके बाद ही part 6 पर move करें ताकि आपको lecture अच्छे से समझ में आ सके क्योंकि lecture sequentially चल रहा है तो अगर आप part first से नहीं देखोगे तो फिर part 6 बिल्कुल समझ में नहीं आएगा तो उन लोगों से request है जो लोग इस वीडियो को पहली बात देख रहे हैं वो इसको pause कर दें उसके पहले part 1 से part 5 की वीडियो देख लें उसके बाद ही part 6 पर move करें और जिन्होंने हमारा चैनल SEC Online Mentor सब्सक्राइब नहीं किया है वो पहले सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको regular updates मिलती रहे हैं और साथी साथ आप हमारे Facebook पेज को भी like कर सकते हैं ठीक है description में इसको आपको link मिल जाएगा और हमारे YouTube का जो चैनल है उसके उपर भी लोगो बनाऊगा उस पर क्लिक करोगे और Facebook पे तो आप रिडायट हो जाओ इसके साथ ही साथ Facebook पर जुड़ने के अपने ही फायदे हैं जैसे कि government jobs notification और तमाम के जिस SSC से जोड़ी जान करी हैं आपको लगातार मिलती रहेंगी ठीक है तो आईए आज हम लोग दिखते हैं ट्रुक्नमेट्री का पार्ट 6 ट्रुक्नमेट्री पार्ट 6 में पहला जो स्पेशल टाइप है वो यह है कि अगर आपके पास कुश्य में कंडिशन इस टाइप के दे रिख्यों मेंस इफ ए साइन थीटा प्लस बी कॉस्ट थीटा एकॉल टो सी एंड बी साइन थीटा मैनस एकॉस्ट थीटा एकॉल टू कि यह व्योविशन है और जो निकालना है उनकी कॉफी सेंट मतलब आपस में रिवर्स हो गए हैं मींस इस ट्राइप के कंडिशन हो रहे हैं जब भी इस है इस ट्राइप की कंडिशन हो कि तो साइंट चैंज होगा और उसकीए व्यल्य कैसे निकालेंगे कॉफीशेंट अगर इसके वाले निकालने तो क्या करते हैं? कॉफिशेंट हो जो गिविन है उसका स्क्वेर प्लस सेकेंड वाले का स्क्वेर माइनस सी स्क्वेर समझ कर ये रैकर साथ तो ये निकालने का फॉर्मूला आए ठीक है? आप लोग इतना प्लस 5 कॉस्ट थीटा इकल टू 5 तो 5 साथीटा मैनस 3 कॉस्ट थीटा इकल टू क्या होगा? इसकी वैल्यू क्या होगी दोगर मैंने आपको बताया है कि इसका कॉफिशेंट और इसका कॉफिशेंट आप पास में इंटर चेंज हो गए है यहां 5 में 5 सेकेंट में था यहां 1 में आख ठीक है तो आपको करना है कि इस बारी चीज में फॉर्मला पुट करना है जो क्या पक्या है A² प्लस B² मैनस C² यहांपे A क्या है 3 है 9 है 9 है अब यहां पर पूट कर दीग यह यह जाएगा आपका 3 का स्क्वेर, प्लस 5 का स्क्वेर, माइनस 5 का स्क्वेर, 5 और 5 आपस में कैंसिल, तो यह अच्छी अप्रोच है, बाकि आप लोग यहां पर X करके मानोगे तो भी निकल जाएगा, ऐसी बात नहीं आपका, ठीक है, बड़ वो थोड़ा लॉंग हो जाएगा, तो आप लोग इस मेठोड को फॉलो करना है, नेक्स्ट कुश्चिन, सैम टाइप है, ठीक है, ताकि आपको क्लिर हो जाए, साइन थीटा प्लस, माइनस कॉस्ट थीटा इकल तो 7 by 13, क्लिर है, एंड कंडिशन इस गिविन, जो आपक थीटा माईनस कॉस्ट थीटा इस सिविन, एज माईनस एओकी एकल टो vivir कॉटन ऑपको थीटा मैंस एकल तो 7 by 13, क्लिर fulfilling इस एकल ड़ एकलाके दो norm लूमश एकिविए, थीटा कंडिशन पलाए, प्लस भी एकचिन, सैस्ट बाह इस एक ता तो बाह थीटा अंडर रूट यह आपके किस्ट इसके करो जाएगा वन का स्क्वेर प्लस माइनस बन का स्क्वेर माइनस सेन भाई 13 का स्क्वेर का अंडर रूट अब इसको देखो बन प्लस वन माइनस 49 वाई 169 इसको इसको मल्टिप्लाई करोगे तो क्या जाएगा टू नाइन जा 18 टू सिक्वेर तो यह आपके पास 338 आएगा तो नहीं मठा रहा तो चक्का बारेक तेरह तो एकम 3 और माइनस 49 यह माइनस करने के बाद आता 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 वास 169 आप स्क्वेर रूट याद करने का तरीका कि यतना तो याद नची 17 का स्क्वेर है और यह 13 का स्क्वेर है यह आपकी जो इस चीज की वेली थी क्या आई यह चीज ठीक है तो आप्शन इस क्लियर एक बास पेस्टे देख लीजिए हमेसा अगर ऐसा कॉश्चन है कॉफिशेंट दौनों के सैम है वेरिवल्स भी सैम है साइन थीटा मैस कॉस थीटा बस यह वाला साइन चेंज हो तो यह वाला फर्मुला एप्लाई होता है क्लियर है तो आप मुझे कमेंट का सकते हो यूट्यूब पे मैं वापकर आपको अंसर बताता हुए साइन थीटा पाई एक्स इकल टू कॉस थीटा वाई य देन साइन थीटा मैस पॉस थीटा देखिए कुश्चन थोड़ा सा डिफ्रेंट है क्या डिफ्रेंस पूछ रहा है वह है आपको कुश्चन को समझना है सबसे बनाता है यह देखिए ना की कॉफिशेंट है क्योंकि यह कुल मैं दे रखा है ठीक है तो आपको कहना प्रेंस को अरेंज करना है अरेंज मींस ट्रिफ्रेंट्रिक फंक्शन एक साइड लेड़ जाएं साइन थीटा अपॉन एक्स इ देखिए भी कोस टिटा यहां आजाएगा और यह जाएगा अपका एक्स पज्बाइज साइन थीटा अपॉन कोस् थीटा टेन थीटा याद हो जाएग आप तो हो गया है काफी डिटों को तो दूंन स्सलिया है ठीक है एक्स आपकोन वाइए उता है मेंस एक्स यार अगर बनाते हैं हम ठीक है that means your theta is here this is your x this is your y then this will be x square plus y square कैसे पाइथाग्रस थियूरम मैं अभी नहीं बता हूँगा जिसको जानना है वो वीडियो का part 1 इस lecture series का part 1 देखे वापे मैंने बता रहा है अब sin theta minus cos theta निकालना है आपको पता है sin theta जो आपका होता है perpendicular और है यह अपकों यह x over under root x square plus y square base upon hypotenuse means same चीज base यह है नीचे denominator same है common निकाल लीजिए x square plus y square that is your x minus y so overall x minus y over under root x square plus y square is your answer clear option is c option is c clear आपका है प्रिदा होगा हमने सबसे पहले आरेंज किया यह 10 theta बन गया 10 theta के बाद में ट्रेंगल मनाया क्यों बनाया क्योंकि हमें से साइन थीटा मेर्स कॉस्टीटा की वालू आप जज कर लोगे क्लियर तो वहां से यह कुशन हो जाएगा कि पुटिंग से भी कर सकते हो ठीक है थीटा वानके नेक्स कुशन देखते हैं फॉर्थ कुश्चन ठीक है फॉर्थ कुश्चन क्या कहता है आपका फॉर्थ कुश्चन क्याता है इफ एकस अपॉ बाइकस इपॉन ऐ भी को भी अपान बी के लिखो एकश नए 1977 ardeffen देखने से काफी कंपण को मुअत लग रहा कोश्चन ठीक है बट इतना कंुछ 건 नहीं है है कि ऐसे कुर्शनों में observation चाहिए होती है कि आप कुर्शन को कैसे observe करते हो हाँ लेंग थी थोड़ा सा हो सकता है बट कुर्शन इजी है देखेंगा कैसे इतना तो हमें पता चल रहे है कि squaring तो करना ही होगी क्यूकि यहां पर meer स्कुर्ण होहा है कि तो हमते हमलों स्क्वेर महलुद सायड के पुल मेरी है चाही है छे है कि यह को स Müरिंग दोफ एक होते हैं है कि यह मारी डूसरी कूशन दूसरी सायी साथ तकुर्ण अगास का square करेंगे तो यह हो जागा आपका x square by a square plus y square upon b square 10 square theta a square plus b square minus 2ab means 2x upon a y upon b और यह 10 theta आप लोग इसको करके दिखले हैं इसका square किया है कैसे किया x square upon a square a square plus b square minus 2ab clear equation number 3 अब equation similarly इसको भी कर लो ठीक है similarly equation 2 इसको रिडिस्ट करेंगे तो यह चीज़ बनेगे दिखले x square upon a square 10 square theta यह बनेगा आपका y square upon b ठीक है और यह जागा आपका plus में है बस यह यंतर है 2xy upon a b and that is your 10th theta this is equation 4 and we need to make this result this result will be made only when we will add up equation 3 and 4 if you see carefully अगर आप ध्यान से देखो तो इसमें यह चीज और यह चीज दौना सेम है मतना यह वाली चीज और यह वाली चीज तो यह आपस में cancel हो जाएगी ठीक है इसका मतला हमारे पास बचेगा सुक्वेर फ था है अपॉन Dubai स्कुर ऑपॉन क्या एसकल कि ए यह चाहिए प्लश बा West क्या स्कुर अपॉन corrá ऑग कि यह यह बनारे लाली प्लस वाई स्कुर अपउन 2020 लिग स्कुर fundamental to क्लियर अब यहां से हमें बेसिक आइडेंटिटी का यूज़ करते हुए कि रिजर्ट निकालता है साथ से पहले तो जो कॉमन बाली स्राइडन को एक साइड कर लेंगे मेंज यह दिखो यह और यह यहां से हमारे पास एक स्कूर अपन यह स्कूर निकल जाएगा एक तो यह बन गी दूसी बन जाएगी वाइस क्वार अपन बी स्कूर टैन स्कूर थीटा इसका बतार टैन स्कूर ठीक है यह स्कूर अपन बी स्कूर इकल टू क्लियर मैंने क्या गया इन दोनों को अरेंज कर लिए मतार इसके साथ जो इसका कॉफिशेंट था अब यहां से होगा क्या आपके फायदा कि यह आप कॉमन निकाल लोगा कॉमन निकालने इसके माना बन प्लस टैन स्कूर थीटा दूसी तरफ भी सिमिलरली ही जाएगी य स्कूर अपन बी स्कूर यह बन जाएगा आपको आस टैन स्कूर थीटा प्लस वन रैट साट टू क्लियर अब एक चीज़ देखो आप लो वन प्लस टैन स्कूर थीटा को मिलोग क्या ले सकते हैं सीकेंड स्कूर थीटा अफली क्लियर होगा पर इस सैड़ भी स्कूर स्कूर थीटा ले सकते हैं ठीक है यह रैट संट ने क्याएगा 2 सीकेंट स्क्वेर थीटा कॉमन निकाल लीजिए अंदर बचेगा X स्क्वेर Y A स्क्वेर प्लस Y स्क्वेर अपॉन B स्क्वेर यह रैट संट ले जाएगा तो क्या मन जाएगा यह रैट स्क्वेर अपॉन A स्क्वेर Y स्क्वेर अपॉन B स्क्वेर एककोल टू अपॉन सीकेंट स्क्वेर थीटा और टू अपॉन सीकेंट स्क्वेर थीटा क्या हो जाएगा टू को स्क्वेर थीटा यह वैल्यू के इसके बराबर होगी इसके तो ऑप्षिन इस डी अब प्रोब्लम मारे सामने यह है सबसे बड़ी कि कि इतना करना इतने कम समय में हैं यह कुछ कुछ नसों होते हैं जो टाइम खाते हैं ठीक है तो अससी में सारे कुछन ऐसा तो नहीं है कि आप 15 सेकंड में क्लों कुछ 30 सेकंड में कुछ 15 बीट सब्सक्राइब करने और आप अगर नहीं कर सकते हो तो इसके लिए एक मेथड और है ठीक है वह समझ लो स्मार्ट अप्लोच जो अपनी है वह यह है क्या होना चाहिए अगर हम यहां पर पहले सटिस्फाई करा दें दोनों साइट तो हम निकाल सकते हैं अब देखो थीटा को 45 माने चलते हैं ठीक है एक्स को और अ को वन रखेए वा इको 0 रखें देख़ें क्या होता है वन अपों वन माइनस जीरो 1-0, 1, ठीक है, दूसरी दब देखो, x upon a, 1 upon 1, 1045, 1, ठीक है, by upon, बद जीरो कसी ड्वाइड करोगे, तो वो 0, बन प्लस 0, दोना तरफ satisfy कर रही है, ठीक है condition, जो satisfy कर रही है, तो ये चीज़ निकाल नहीं है, x square upon a square, plus y square upon b square, x की value मेरा पास क्या है, 1, और यहां भी 1, दोना साइड square, y की value क्या है, 0, clear, y क्या है 0, जीरो को किसी भी नंबर से ड्वाइड करेंगे, तो क्या है अगान से, 0, 1, प्लस 0, 1, अब option match कराने, इसको बोलते है, option matching method, से कुशन करना, ऐसे कुशन को option से करना बेटर है, अब option आप match करा लीगे, जो जो मैंने बिलू बता है, यह आप रखो, तो सेक 45 को पता है, root 2 होता है, root 2 का square, 2, 2 into 2, 4, नहीं match कर रहा है, यह आपका क्या हो जागा, 2, यह बनवाई root 2 का square, बनवाई 2, यह बनवाई 2 into 2, that is your 1, option D, clear हो गया, एक बाद फिर से बता देता हूं, यह दोनों equation में ऐसी value रखो, जो satisfy करा दे, जब यह satisfy करा देगा, तो फिर वो ही same value उसमें रखी है, जो भी आपको value मिलेगी, उसको option से check करो, जो भी action match करेगा, आप cancer वही होगा, हाँ, और एक चीज़ और, कि अगर 2 options same आते हैं, तो आपको value या angle change करके देखना होगा, ठीक है, यह चीज़ धियान रखना है, थोड़ा सा time लग जाता है, कभी कभी, अगर 2 options same हो जाते हैं, otherwise, it will be a perfect method, okay, आप इसको युज़ का सुखते हैं, बट यह जो approach है, किसके लिए, जो भी start किये, ठीक है, और, जो आगर बढ़ना चाहते हैं, जो चीज़ों को logical समझना चाहते हैं, वह यह method है, यह आपका class 10th method है, और यह आपका competitive method है, ठीक है, तो इसको भी साती-सात उतना दीखना जरूरी है, जितना इसको, क्योंकि एक्जाम में टाइम आपका यह सेफ करेंगा, ना किये, clear, ओके होफ़ली समझ में आगया और नहीं आया तो प्लीज चाहके, दुबारा से देखें, clear, last question, बहुत ही पहतनी question है, सीजल मेंस 24 में साइथ आया हो, question नहीं है, साइन थीटा प्लस 3 को स्क्योंकि थीटा यह, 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 जिसकी वेल्व आपको निकाल नहीं है, वैसे तो देखती ही पता चल रहा है इसका अंसर, बट फिर भी मैं आपको बता देता हूँ, ठीक है, यह चीज, पहले तो इसको सिंप्टिवाए कर लो, साइन थीटा प्लस स यहाँ नहीं है, यह, साइन थीटा झाल तो प्लस से जाएन इक्यों से प्लस प्लस क्यों कर देखता हूँ, यह, अपका क्यों जाएगा, तो यह आपका क्यों जाएगा, साइन थीटा बन रहा है, द्रेट जो थ्री कॉस फाइब थीटा थ्री कॉस फोर थीटा इस जोर पूरा प्रीज करना है अब को सायन रखना है क्लियर यहां पर तभी तुस्क्वरिंग कतम होगी देखो सायन थीटा पर आपको स्कॉर्ण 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 स्कॉर् 64 clear this and this this equation will form a plus b ka whole cube clear sin cube ka theta plus sin theta ka whole cube sin square theta plus sin theta ka whole cube plus 64 यह जब इसका करोगे तो इसका whole cube बने कैसे a cube sin square theta ka cube sin 6 theta sin theta ka sin cube theta वाकि 3ab 3ab into a plus b clear तो अब इसकी वहलो आपको पता है sin theta plus sin square theta को बन है 1 का cube that is always 1 1 plus 64 that is 65 65 is your correct transfer option D clear हो गया होगा इसमें करना कुछ नहीं था देखती ही पहले भी ऐसे मैंने कुछन कराए है आपको पर वहाँ पर पापर 4 होती थी तो क्या होता था direct answer number बनाया था पर यहाँ पर 64 दे रखा था ठीक है और यहाँ पर फॉर्म बनाया है एक प्लस बीक्यूब का और उसकी वेल्यू जो है वान एवन का क्यूब का था वान बनाया था 64 65 clear ओफली आप लोग को लेक्चर पसंद आया होगा और अगर लेक्चर पसंद आया है तो प्लीज लेक्चर को लाइक करना ना भूले शेयर करें अपने फ्रेंट्स लोगों के बीच और लेक्चर को ज्यादा स-ज्यादा शेयर करें ताकि ज्यादा स-प्रेंट्स तक ये जो मेरा इनिशेटिव है पहुंस सके ज्यादा स-ज्योद लोग उसका लाव अठा सकें और एक बार मैं फिर से दोराना चाहूंगा जोनों नहीं हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है वो प्लीज पहले जाके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि यहां से आपको वीडियो की रेगुलर अपडेट्स मिलती रहें और आपसे कोई वीडियो का नोटिस बिक झाल